rice fingers recipe बच्चों को खूब पसंद आएगा। rice fingers पके चावल से तैयार किया जाएगा। ज़्यादातर बच्चों को चावल खाना पसंद होता है। चावल से बने स्नैक भी बच्चों के बीच काफ़ी कुछ हद तक पसंद होता है। बच्चे अगर रोज़ रोज़ नई चीज़ों का खाने की डिमांड करते हैं तो चावल से कई तरह की डिशेस आसानी से तैयार की जा सकती है, जिन्हें आप मिनटों में बनाकर परोस सकते हैं। rice fingers भी उनमें से एक है। पके चावल से तैयार होने वाले rice fingers एक टेस्टी स्नैक्स है, जिसका स्वाद बच्चों को खूब पसंद आएगा। पके चावल, आलू और ब्रेड से तैयार होने वाले ये स्नैक बच्चों के टिफ़िन में भी रखे जा सकते हैं। जब भी हल्के फुल्के लगे तो इन्हें मिनटों में तैयार किया जा सकता है। आइए जानते हैं इसकी fingers बनाने का तरीका क्या है। राइस फिंगर बनाने के लिए सबसे पहले चावल को पका ले और इधर एक चूल्हे पर आलू भी पका ले। मैंने दोनों साइड आलू और चावल को दोनों को ही मैंने बॉईल किया है। अब चावल यहाँ पर बॉईल हो चुके हैं तो गैस को बंद करके चावल यहाँ से उतार लेते हैं। अब चावल को हम एक छन्नी की मदद से इसको यहाँ पर जो एक्स्ट्रा पानी है, सारे पानी को बाहर निकाल देंगे। अब चावल को ठंडा होने के लिए रख दीजिए और एक साइड में एक बड़ा बाउल लीजिए, इसमें दो आलू लीजिए बॉईल किए हुए और कद्दूकस लेकर आलू को ग्रेट कर ले। ग्रेट किया हुआ आलू साइड में करेंगे, एक बाउल में पानी लेंगे और इसमें चार स्लाइस पानी में भिगो कर उनको इस तरह से डुबो दे और डुबोने के बाद इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल दे। अब ये देखिए बहुत अच्छे से जब ब्रेड सॉफ्ट हो जाए तो इसको इस तरह से मिक्स कर ले। मिक्स करके थोड़ा बारीक हो जाएगा। अब ब्रेड के मिश्रण को आलू के मिश्रण में डाल दे। इसी के साथ में बॉईल किए हुए चावल भी डालें। अब इसे खूब अच्छी तरह से मिश्रण को मिक्स करें। ब्रेड, चावल और आलू का जो मिश्रण है खूब अच्छी तरह से इसे मिक्स करें। अब मिश्रण में चौथाई चम्मच मिर्ची लाल पाउडर, चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच अचार का मसाला। अचार के मसाले की जगह पर आप अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। और अब यहाँ काली मिर्च कूट कर उसका पाउडर चौथाई चम्मच डालें, नमक स्वाद अनुसार डालें और अब इसको यहाँ अच्छी तरीके से मिक्स करें। अगर आपसे चम्मच से मिक्स ना हो तो अच्छी तरह से हाथों से मिक्स कर दे। बहुत ही अच्छी तरीके से मिलाए।
सारे मसालों के साथ साथ आप इसमें हरा धनिया पत्ता भी बारीक कट करके डाल सकते हैं, लेकिन आज इसे बिना हरा धनिया पत्ते के बनाकर तैयार करेंगे। मिश्रण बनकर तैयार हो चुका है। थोड़ा सा तेल हाथों पे लगाएंगे और मिश्रण को थोड़ा थोड़ा सा उठाएंगे और इसको fingers की तरह लंबे आकार में बना लेंगे। ये ज़्यादा मोटा और ज़्यादा पतला ना हो, इस बात का ध्यान रखें। लंबे लंबे आकार में fingers के आकार बनाकर इसे हम एक प्लेट में करते रहेंगे। मैं इसी तरह से बनाकर तैयार करूंगी और एक तरह और भी हम आपको इसे बनाकर दिखाएंगे। अगर आपसे हाथों से नहीं बन पा रहा है तो आपको एक और ट्राई करनी चाहिए। वो ट्रिक मैं आगे आपको दिखा रही हूँ, ध्यान से देखिए। दूसरी ट्रिक ये है, पहले स्लेब को साफ कर लीजिए या फिर यहाँ चकला भी ले सकते हैं या फिर कोई और तख्त भी ले सकते हैं। इसके ऊपर थोड़ा गोलाई करके इस तरह से ऊपर के हाथों से इसे मसलते हुए लंबे आकार में बनाइए, एकदम fingers की तरह। इस तरह से बनाकर आप इसको बना सकते हैं। बहुत ही आसान है इस तरह बनाना, जैसे आपको पसंद हो उसी हिसाब से उसी तरीके से आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। जब तक fingers फिर इसको बनाकर तैयार करते हैं तो दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड वाली घंटी भी ज़रूर दबा दें। आपके लिए हम ऐसी और नई नई मज़ेदार recipe लेकर आते रहेंगे। और अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो करें, वीडियो लाइक और दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों मैंने वहाँ पर rice fingers बनाकर तैयार कर लिए हैं और मीडियम गैस पर मैंने यहाँ तेल को गर्म किया है। अब एक एक rice fingers को उठाइए और तेल के अंदर डालते जाइए। ध्यान रहे इतना डाले जितना कढ़ाई में आ जाए, fingers आपस में चिपकने नहीं चाहिए। अगर rice fingers आपस में चिपक जाएंगे तो टेक्सचर अच्छा नहीं आएगा। तो इस तरीके से डालने के बाद इसे यहाँ फ्राई होने देते हैं तब तक जब तक rice fingers कढ़ाई के तले को ना छोड़ दे। जब ये छोड़ने लगता है ना तो खुद ऊपर तेल के ऊपर तिर के आ जाती है। बस इतना ध्यान रखें जब तक फ्राई करें जब तक ये खूब अच्छे से कढ़ाई को ना छोड़ दे। जब rice fingers कढ़ाई छोड़ दे तो थोड़ा इसे अलट पलट करके फ्राई कर ले और जब ये गोल्डन ब्राउन कलर हो जाए, सुनहरी कलर में इसे निकाल ले। एक छन्नी में निकाले ताकि जो इसका एक्स्ट्रा तेल है वो निकल जाए। राइस फिंगर को छन्नी में करने के बाद इसे छन्नी को झटक ले, इसका एक्स्ट्रा तेल कढ़ाई में ही निकल जाएगा। अब एक बटर पेपर पे राइस फिंगर निकाल ले। सारे rice fingers इसी प्रकार फ्राई करके निकाले।
अब ये देखिए, सारे rice fingers बनकर तैयार है। आई होप दोस्तों आपको मेरी recipe बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी recipe अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड वाली घंटी ज़रूर दबा दें। आपके लिए ऐसी मज़ेदार recipe लेकर आते रहेंगे। अब राइस फिंगर को टमाटो केचप या फिर हरी चटनी के साथ सर्व करें। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट होता है। तो दोस्तों, जब भी बच्चों का राइस फिंगर खाने का मन हो, झटपट से फटाफट बनाकर तैयार कर सकते हैं। जब आप इस rice fingers को अपने घर पर बनाकर तैयार करेंगे तो देखना आपके बच्चे प्लेट को फटाफट से चट कर जाएंगे। ये खाने में इतना टेस्टी और स्वादिष्ट होता है कि पता ही नहीं चलता कि मार्केट से मंगाया है या घर पर बनाया है। जब आप इसे ट्राई करोगे तो आपको तभी पता चलेगा इसका टेक्सचर कितना मज़ेदार है। तो दोस्तों चलते हैं, मिलते हैं अगली कोई नई recipe के साथ। तब तक आप इसी तरह से बनाते रहिए, ट्राई करते रहिए और मुझे ढेर सारे कमेंट और लाइक करते रहिए। अपना ढेर सारा ध्यान रखें। बाय, टेक केयर।